दोस्तों यहाँ पे आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी टाइम चल रहा है। लाइक यहाँ पे आपको पता होगा काफी दिनों से बहुत लोग ढूंढ रहे थे कि कब वैकेंसी आएगा ITI स्टूडेंट के लिए और डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए। तो गाइज आपको वो मौका आ चुका है। हो सकता है कुछ रीजन के लिए वैकेंसी ही आ रहा है, बट आपके लिए वैकेंसी आ रहा है गाइज। यहाँ पे और एक भर्ती निकल के आ रहा है, CSIR Central Scientific Institute. यहाँ पे और एक भर्ती गाइज आपके लिए आ चुका है, CSIR Central Scientific Instrument Organisation. तो ये Ministry of Science and Technology Government of India के अंडर आता है। यहां से परमानेंट जॉब की रिक्रूटमेंट है, ना कि ये अप्रेंटिस है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में आपको समझाने वाला हूं कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और गाइज बता दूं, अगर आप एक ITI स्टूडेंट हो, आपके लिए सारे study material बना के रखा हूं, आप चेकआउट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा हूं। प्रीवियस ईयर पेपर हो गया, प्रैक्टिस सेट हो गया, all study material, state series, ये सभी मैंने बना के रखा हूं। तो चलिए आप देख सकते हो गाइज यहाँ पे स्क्रीन पे CSIR की ये है इसका ऑफिशियल वेबसाइट। यहां से आप एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हो और अप्लाई भी कर सकते हो। पहले मैं आपको एडवर्टाइजमेंट दिखा देता हूं। तो ये है guys CSIR, CSIR Central Scientific Instrument Organisation. और इस ऑर्गेनाइजेशन जो है वो Council of Scientific and Industrial Research के अंदर आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आता है गाइज। एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हो, बट यहां पे देख सकते हो डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट 12 मई में ये एडवर्टाइजमेंट आया है। और ऑनलाइन कब से शुरू हो रहा है, ये भी 12 मई से इसका ऑनलाइन शुरू हो रहा है। क्लोजिंग डेट कब है, 12 जून तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो गाइज। तो इसी के अंदर आपको अप्लाई करना होगा। चलिए पोस्ट डिटेल देख लेते हैं, कौन सा कौन सा पोस्ट रिक्रूटमेंट आया है। बता दूं पोस्ट जो आया है वो टेक्नीशियन पोस्ट ही है। टेक्नीशियन मतलब यहां पे ITI student and diploma student इसको अप्लाई कर सकते हैं गाइज। लाइक यहां पे देख सकते हो name of post technician group B, group 2 के लिए है। टोटल जो पोस्ट है 44 पोस्ट आपके लिए रखा गया है। यहां पे ऑन रिजर्व में 25 है, आउट ऑफ अदर्स, बाकी सारे हैं। तो यहां पे आपकी जो ज्वाइनिंग होगा लेवल 2 में आपकी ज्वाइनिंग होगा 19,900 से शुरू करके 63,200 जो बेसिक पे रहने वाला है। यहां पे गाइस देख सकते हो अप्रोक्सीमेटली यहां पे 37,000 आ, आ, इन चंडीगढ़ में है और 39,000 इन चेन्नई में है। तो अप्रोक्सीमेटली इतना आपकी सैलरी बन सकता है। और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो 28 ईयर तक आप अप्लाई कर सकते हो। ये तो रहा टोटल पोस्ट 44, बट ट्रेड के लिए भी है वैकेंसी।
पूरा डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। आप कौन सा ट्रेड से बिलोंग करते हो और कौन सा पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। तो गाइस देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में यहाँ पे पोस्ट रखा गया है, टोटल अनरिजर्व में दो है, एससी में एक है, ओबीसी में एक है, तो टोटल चार पोस्ट रखा गया है। और इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, टेंथ के टेंथ प्लस ITI आपके पास होना चाहिए। टेंथ प्लस ITI है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और जॉब रिक्वायरमेंट यहाँ पे इतना आपकी फुलफिल हो रहा है तो ही आप अप्लाई करना, क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस तो नहीं लिखा गया है, बट हाँ मिनिमम जो आपकी स्किल है ये होना चाहिए। जनरली आपके पास हो या ना हो अप्लाई तो जरूर कर लीजिए। ITI इन इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है तो आप इसको अप्लाई करिए। जैसे कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में पांच पांच पोस्ट है, इसी तरह ITI में आपके पास इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में इसमें एक पोस्ट है। इसी तरह आप देख सकते हो गाइज बहुत सारा पोस्ट रखा गया है, जैसे कि आ, इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन वालों के लिए है, यहाँ पे Turner स्टूडेंट के लिए है, यहाँ पे Fitter स्टूडेंट के लिए है। Fitter स्टूडेंट के लिए बता दूं यहाँ पे दो पोस्ट है, आगे जाके हो सकता है और भी है। मशीन स्टूडेंट के लिए यहाँ पे पांच पोस्ट है गाइज, बहुत बढ़िया पोस्ट रखा गया है मशीन स्टूडेंट के लिए। यहाँ पे ड्राफ्ट्समैन सिविल के लिए भी पोस्ट रखा गया है, एक पोस्ट है। फिर वेल्डर के लिए एक पोस्ट है। फिर यहाँ पे टूल एंड कटिंग ग्राइंडिंग के लिए एक पोस्ट रखा गया है, सीट मेटल के लिए एक पोस्ट रखा गया है, कारपेंटर के लिए एक पोस्ट है, आरएससी के लिए एक पोस्ट है। इसी तरह बहुत सारा पोस्ट मतलब बहुत सारा ट्रेड के लिए है, but total number of post जो है वो 44 पोस्ट रखा गया है। इसका सिलेक्शन प्रोसेस थोड़ा अलग है गाइज। लाइक यहाँ पे अगर आप एलिजिबल हो रहे हो तो आपको पहले ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, मतलब आपकी जो स्किल टेस्ट होता है जनरली इसरो वगैरह में लास्ट में लिया जाता है, बट यहाँ पे पहले ट्रेड टेस्ट आपकी लिया जाएगा, उसके बाद बाकी सारे रिटन टेस्ट लिया जाएगा। और रिटन टेस्ट जो है paper one, paper two, paper three, तीन पेपर में आपकी कंडक्ट किया जा रहा है। बाकी इसका पूरा सिलेबस मेंशन किया गया है, आप लोग चेकआउट कर सकती हो। उसके ऊपर एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हो 28 ईयर प्लस अगर आप एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हो एससी एसटी के लिए 5 ईयर मिल जाएगा, ओबीसी के लिए तीन साल आपके एक्स्ट्रा मिल जाएगा। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो कर सकते हो गाइज। कब से आप अप्लाई कर सकते हो गाइज, यहाँ पे मेंशन किया गया है 12 मई से आप इसको अप्लाई कर सकते हो और इसका लास्ट डेट जो है 12 जून तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ गाइज, अगर हम बात करें अगर एप्लीकेशन फी की तो यहां पे आपको नॉन रिफंडेबल 500 रुपीज पे करना होगा। 500 रुपीज गाइज, 500 आपको पे करना होगा। और अगर आप S C, S T, E W S, women candidate हो तो आपको छूट दिया जाएगा, आप अप्लाई फ्री में कर सकते हो। और यहाँ पे इस पोर्टल में आप आके अप्लाई कर सकते हो। अगर आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे तो जरूर कमेंट करना, मैं आपके लिए एक इंडिविजुअली वीडियो बना के कैसे इसको अप्लाई करना है पूरा डिटेल में आपको समझा दूंगा। चलिए गाइज, इसके रिगार्डिंग और कुछ भी डाउट है तो पूछ सकती हो। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है जरूर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि अभी इसरो की बल्क में अभी वैकेंसी आया है, उसके लिए मैं 100% आपके लिए तैयारी कराऊंगा। और हम लाइव भी आने वाला है बहुत जल्दी, हम लाइव टेस्ट भी लेंगे हमारे ऐप में और हम लाइव आके डिस्कशन भी करेंगे। बहुत सारा क्वेश्चन जो भी आपकी सवाल है आप पूछ सकते हो गाइज। चलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। इस साल हमारे गोल है जॉब लेने का, तो आपका भी गोल बना लीजिए, चैनल के साथ जुड़ जाइए। मिलते हैं, बाय बाय, जय हिंद।